तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि मेरा चैनल अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है और मेरे वीडियो में copyright claim आ चुका है। दोस्तों मैं आज की इस वीडियो को बताने वाला हूं कि अगर अपने यूट्यूब वीडियो में अगर बैकग्राउंड म्यूजिक का यूज करते हैं और दोस्तों ऐसे में अगर आपके उस वीडियो पर अगर copyright claim दे दिया जाता है तो दोस्तों आपके चैनल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। अगर आपका चैनल मोनेटाइज हो चुका है तो दोस्तों आपको Copyright claim से क्या इफेक्ट पड़ता है आपके चैनल पर, क्या आपका मोनेटाइज ऑफ हो जाएगा या फिर नहीं होगा, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों अगर आपका यूट्यूब चैनल अगर मोनेटाइज अभी तक अगर नहीं हुआ है तो अगर आपके वीडियो पर अगर copyright claim आपको दे दिया जाता है तो इससे आपके चैनल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, आपका मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम होगा या फिर नहीं होगा, वो भी आपको बताऊंगा। और दोस्तों चाहे आप अपने वीडियो में 10 सेकंड के लिए कोई म्यूजिक का यूज किए हैं बैकग्राउंड में या फिर अपना पूरा वीडियो में यूज किए हैं, और दोस्तों ऐसे में आपको उस वीडियो पर copyright claim अगर दे दिया जाता है तो सबसे पहले आपके उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर डिस्क्लेमर दे दिया जाएगा जो कि किसके थ्रू आपके उस वीडियो पर copyright claim दिया गया है, यानी कि उस बैकग्राउंड म्यूजिक का ऑनर कौन है वहाँ पर साफ साफ आपके डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर शो कर देगा। तो दोस्तों ऐसे में वो जान सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपके यूट्यूब चैनल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा इससे, दोस्तों आपके चैनल का मोनेटाइज होगा या फिर नहीं होगा, और अगर आपका मोनेटाइज हो चुका है तो आपका डिसेबल होने का चांस यहाँ पे रहता है या फिर नहीं रहता है। तो मैं आपको इस वीडियो में सारा कन्फ्यूजन को यहाँ पे जो कि यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इससे पहले मैं आज का Winner को चेक कर लेता हूँ जो कि आज किसका चैनल यहाँ पे प्रमोट होने वाला हो। तो दोस्तों मैं यहाँ पे चलिए यहाँ पे रैंडम कमेंट पिकर में जाता हूँ और यहाँ पे अपना लेटेस्ट वीडियो को कमेंट को यहाँ पे यूआरएल यहाँ पे जो कि पेस्ट करता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं जो भी आज का Winner आए तो इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो का डिस्क्रिप्शन वहाँ पे ऐड कर दिया हूँ। तो भाई का चैनल को जाके सपोर्ट करो, इसका चैनल को सब्सक्राइब करो। और दोस्तों अगर आप भी अपने यूट्यूब चैनल को अगर इस प्रकार से मेरे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में अगर आपका लिंक अगर वहाँ पे डलवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना, अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके और नीचे कमेंट सेक्शन में जाने के बाद एक प्यारा सा कमेंट कर देना। उसके बाद दोस्तों अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप Winner आते हैं तो आपका चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि मेरा चैनल अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है और मेरे वीडियो में copyright claim आ चुका है, तो दोस्तों इससे मेरा मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम होगा या मेरा मोनेटाइज होगा या नहीं होगा, ये सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है। तो दोस्तों आपको बताता हूँ, अगर आपका यूट्यूब चैनल अगर मोनेटाइज नहीं हुआ है, अगर आपके यूट्यूब वीडियो में अगर कोई भी आप बैकग्राउंड म्यूजिक अगर यूज किए हैं, आप चाहे वो बैकग्राउंड म्यूजिक टेन सेकंड के लिए यूज किए हैं या फिर अपना सारे वीडियो में अपने जो कि यहाँ पे वीडियो को जो कि पूरे जो कि वीडियो में अगर यूज किए हैं, और दोस्तों ऐसे में अगर आपके यूट्यूब चैनल पर अगर copyright claim आ जाता है तो आपका चैनल का मोनेटाइज यहाँ पे होगा या फिर नहीं होगा। तो आपको बताता हूँ, अगर आपके यूट्यूब वीडियो में अगर copyright claim आ जाता है तो दोस्तों आपके यूट्यूब वीडियो पर copyright claim रहता है तो आपका यूट्यूब चैनल का मोनेटाइज एनेबल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके अगर एक दो वीडियो या फिर दो चार वीडियो में अगर copyright claim रहता तो इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा आपको मोनेटाइजेशन के समय। लेकिन दोस्तों अगर आपके सारे वीडियो में copyright claim आ गया या फिर पंद्रह बीस वीडियो में copyright claim है तो दोस्तों ऐसे में आपको मोनेटाइजेशन के समय प्रॉब्लम हो सकता है। तो चाहे तो अपने जो कि वीडियो एडिट कर सकते हैं अपना वीटा स्टूडियो से, जो कि वहाँ से जाके अपना बैकग्राउंड म्यूजिक को वहाँ से जो कि रिमूव कर सकते हैं। तो ये करके अपने वीडियो को फिल्टर कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपके यूट्यूब वीडियो में अगर अगर ज़्यादा वीडियो में अगर copyright claim रहता है तो आपको मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम वहाँ पे हो सकता है। दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन आता है कि मेरे यूट्यूब चैनल का मोनेटाइज एनेबल है लेकिन मेरे वीडियो में copyright claim आ चुका है, तो मेरे चैनल का क्या मोनेटाइज ऑफ होगा और मेरे चैनल में कौन सा इफेक्ट पड़ेगा, क्या होगा मेरे चैनल का। तो दोस्तों आपको बताता हूँ, अगर आपका यूट्यूब चैनल का अगर मोनेटाइज एनेबल अगर आपके यूट्यूब वीडियो में अगर जो कि copyright claim आता है तो दोस्तों इससे सबसे पहला आपको यहाँ पे ये गलतफहमी आपको नहीं रखना कि आपके यूट्यूब चैनल का मोनेटाइज जो कि यहाँ पे डिसेबल कभी भी नहीं होगा, आपके यूट्यूब चैनल का मोनेटाइज ऑफ नहीं होगा। इससे दोस्तों आपके यूट्यूब चैनल पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जैसे कि कोई भी अगर बैकग्राउंड म्यूजिक है, अगर उसका ओनर जो भी हो, अगर आपको copyright claim देता है तो इससे दोस्तों आपके यूट्यूब चैनल पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जब तक जो कि आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज नहीं हो जाता है तो उससे पहले अगर आपके ज़्यादा वीडियो में अगर copyright claim रहता है तो मोनेटाइजेशन के समय प्रॉब्लम होता है। लेकिन दोस्तों जैसे आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है उसके बाद दोस्तों आपके अगर सारे वीडियो में अगर copyright claim है तो इससे भी आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप यहाँ पे निश्चित रहना आपको जो कि आपके यूट्यूब चैनल का मोनेटाइज यहाँ पे डिसेबल नहीं होगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात आता है जो कि अगर हमारे किसी वीडियो में अगर copyright claim आ जाता है तो इससे हम हमारे चैनल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो आपके चैनल पर कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन दोस्तों इससे क्या होगा कि आपके उस वीडियो पर आप चाहे अपने वीडियो में दो दिन तीन दिन जितना भी मेहनत की हो, लेकिन दोस्तों उस वीडियो पर जितने भी एड आएंगे तो उन एड के सारे पैसा जो कि उस कॉपीराइट ऑनर को मिल जाएगा। जो कि आप अगर उस वीडियो पर जैसे कि दो से तीन मिलियन अगर व्यूज आ जाता है तो उससे जो भी रेवेन्यू आपको मिलता है, जो भी पैसा मिलता है, तो वो पैसा आपको नहीं मिलेगा। उस वीडियो में जितने भी व्यूज आएगा तो उस व्यूज का पैसा आपको यूट्यूब नहीं देगा। वो पैसा किसको मिलेगा, जो भी उस कॉपीराइट म्यूजिक का ऑनर होगा, जो जो आपको क्लेम दिया है, तो उसका जो ऑनर रहता है, ऑनर का जो कि वहाँ पे डिस्क्लेमर आपके उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन वहाँ पे दे देता है, जो कि वहाँ से पता कर सकते हैं कौन आपको copyright claim दिया है। तो उसी जो कि वहाँ पे ऑनर को सारा पैसा चल जाएगा, सारा रेवेन्यू उसके एडसेंस में। तो ये यहाँ होता है इफेक्ट जो कि अगर आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज होता है तो उसके बाद copyright claim का। और दोस्तों अब हम आपको यहाँ पे बताता हूँ, अगर आपके यूट्यूब चैनल पर अगर copyright claim आता है तो copyright claim से आपके चैनल पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। दोस्तों copyright claim से कुछ भी नहीं होता है, आप कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक को यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में, इससे दोस्तों आपके यूट्यूब चैनल पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन दोस्तों जब तक आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज नहीं होता है तब तक अपना यूट्यूब वीडियो में जो कि बहुत ही कम ही अगर आप कॉपीराइट जो कि यहाँ पे बैकग्राउंड म्यूजिक अगर यूज करते हैं तो इससे आपका चैनल का बेनिफिट ज़्यादा होगा, क्योंकि दोस्तों मोनेटाइजेशन के समय ज़्यादा आपको वहाँ पे परेशानी नहीं होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप ज़्यादा वीडियो में अगर आपका copyright claim आता है तो मोनेटाइजेशन के समय आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो बस यही था, copyright claim से आपको यहाँ पे अपने दिमाग से आपको हटा देना है कि copyright claim से कुछ भी नहीं होता है। आप अपने वीडियो में जो कि किसी भी बैकग्राउंड म्यूजिक को यूज कर सकते हैं। और अक्सर अब यहाँ पे देखे होंगे जो कि जितने भी कॉमेडी चैनल वाले होते हैं तो वहाँ पे अक्सर कॉमेडी चैनल वाले और भी ऐसे बहुत चैनल हैं जो कि बैकग्राउंड म्यूजिक यूज करते हैं और वो टी सीरीज कंपनी का भी म्यूजिक यूज करते हैं और उसके सारे वीडियो में copyright claim होता है। लेकिन दोस्तों इससे अब उसके चैनल पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है।
बस उस वीडियो से आप पैसा नहीं कमा पाओगे, बस इतने ही प्रॉब्लम होगा। तो दोस्तों यही था, अगर आपको समझ में आ चुका है कि copyright claim क्या होता है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।